दोस्तों जानिए क्या होता है apar की न्यूमेरिकल ग्रेडिंग का मतलब। जी हाँ दोस्तों, एक बड़ी ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको इस video में दी जाएगी कि कौन सी apar को outstanding माना जाएगा, कौन सी को वेरी गुड माना जाएगा और कौन सी को गुड यहाँ पर माना जाएगा। यदि आप एक सरकारी कर्मचारी हैं तो आपको ये मालूम जरूर होगा कि apar सरकारी कर्मचारियों के कैरियर का एक बेहद महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट होता है, क्योंकि इसी के आधार पर सरकारी कर्मचारियों का प्रमोशन और एम ए सी पी प्रभावित होता है। यदि सरकारी कर्मचारी का apar अच्छा नहीं है तो उसका प्रमोशन भी यहाँ पर रुक जाता है, उसे एम ए सी पी भी नहीं मिलती है। तो अब यहाँ पर आपको ये बताया जाएगा कि कौन सी apar को वेरी गुड माना जाता है, कौन सी को outstanding, ये पूरा आपको बताया जाएगा। तो video को आप जरूर देखें, लास्ट तक देखते रहें। जानकारी पसंद आए तो video को लाइक कर दें। और दोस्तों यदि आप सरकारी कर्मचारियों और पेंशनर से जुड़ी हुई हर एक ताज़ा और ऑथेंटिक अपडेट जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें। और यदि आपको लगता है कि हम ऑथेंटिक जानकारी नहीं देते हैं तो आप अनसब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहली जानकारी आप सभी के लिए ये है कि एक सरकारी कर्मचारी का जो apar है वो बहुत ही महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है और हमेशा आपको apar को अच्छा रखने के लिए काम करना चाहिए। यानी कि आपकी जो apar की ग्रेडिंग है वो अच्छी होनी चाहिए, जिससे आपका जो कैरियर है वो आगे बढ़ता रहेगा। क्योंकि सातवां वेतन आयोग लागू होने के बाद में सरकार ने apar को बेहद महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट यहाँ पर बना दिया है और अब apar की ग्रेडिंग के आधार पर ही सरकारी कर्मचारियों को आपको प्रमोशन मिलेगा और उनका जो एम ए सी पी है वो भी उन्हें मिलेगा। इसलिए apar में अच्छी ग्रेडिंग होना बेहद ज़रूरी है। तो अब आपको दिखा दिया जाता है यहाँ पर कि कौन सी apar को अच्छा माना जाएगा और कौन सी को गुड माना जाएगा। तो ऐसी apar जिनकी की जो न्यूमेरिकल ग्रेडिंग है वो आठ, नौ और दस है, यानी इसके बीच में है, तो उन apar की ग्रेडिंग जब की जाएगी प्रमोशन के लिए यानी कि डी पी सी मीटिंग के लिए, तब उन्हें यहाँ पर माना जाएगा outstanding और जो एक एवरेज जो स्कोर है ऐसी apar को वो यहाँ पर दिया जाएगा नौ। तो ऐसी apar जो कि जिनकी ग्रेडिंग यहाँ पर दी जाती है एट, नाइन और टेन, उन सभी को outstanding माना जाएगा और एवरेज यहाँ पर स्कोरिंग की जाएगी उनकी नौ। इसके बाद में ऐसी apar जिनका कि ग्रेडिंग आठ यानी छः, सात और आठ के नीचे रहता है, उन सभी apar को वेरी गुड यहाँ पर माना जाएगा और फाइनल जो स्कोरिंग है उनकी यहाँ पर की जाएगी सात। तो ऐसी ग्रेडिंग जिनका कि एवरेज स्कोर यहाँ पर आता है सात, उन्हें भी वेरी गुड माना जाएगा। और नेक्स्ट यहाँ पर ऐसी apar जिनकी की ग्रेड यहाँ पर यानी कि जो न्यूमेरिकल ग्रेडिंग है वो यहाँ पर चार, पाँच और छः के बीच में है, तो उनको यहाँ पर माना जाएगा एपी यानी गुड apar और एवरेज जो स्कोर है वो यहाँ पर दिया जाएगा पाँच। और ऐसी apar जिनका कि स्कोरिंग अपने आप ग्रेड बोल सकते हैं कि चार से नीचे यदि न्यूमेरिकल ग्रेड उनको दिया गया है तो उसे किसी भी प्रकार का apar नहीं माना जाएगा और यहाँ पर उसे न्यूमेरिक यानी जीरो ओवरऑल ग्रेडिंग यहाँ पर दी जाएगी। तो यहाँ पर यदि सातवें वेतन आयोग की सिफारिशों के अनुसार माना जाए तो एक सरकारी कर्मचारी को प्रमोशन लेने के लिए और एम ए सी पी का लाभ लेने के लिए उसकी apar वेरी गुड होना ज़रूरी है, यानी कि आपका जो स्कोरिंग है वो छः से ऊपर होना ज़रूरी है और आठ के नीचे भी रहेगा तब भी चलेगा, लेकिन छः से ऊपर आपका स्कोरिंग होना बेहद ज़रूरी है, तभी जाकर आपको एम ए सी पी का लाभ मिलेगा और एम और Promotion का भी लाभ मिलेगा। तो ये कुछ बेहद महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर है आपकी apar के बारे में, और आपको मालूम चल गया होगा कि कौन सी apar को वेरी गुड माना जाता है, कौन सी को outstanding और कौन सी apar को एकदम नील apar यहाँ पर माना जाता है। तो यदि आपका कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, और जानकारी अच्छी लगी तो video को लाइक कर दें, शेयर करना ना भूलें, जिससे आपके दोस्त भी apar की ग्रेडिंग के बारे में जान सकें। और ऐसे ही यूजफुल और ऑथेंटिक अपडेट जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हर एक नया video आप सबसे पहले देख पाएंगे।